This problem is in continuation with problem 3.84। तो इस प्रॉब्लम को देखने से पहले 3.84 को आप ज़रूर देख लो, उसमें मैंने इससे रिलेटेड जो कुछ थ्योरेटिकल पोर्शन है उसको भी कवर किया है और उसको देखने के बाद में आपको इसमें ज़रूर हेल्प मिल जाएगी। तो मैं एक तरीके से वहीं से कंटिन्यू कर रहा हूँ जहाँ पर मैंने 3.84 को छोड़ा था, मैंने उसमें कुछ थ्योरेटिकल पोर्शन ऑलरेडी कवर कर रखा है। तो यहाँ पर अब मैं उसको पूरी तरीके से रिपीट नहीं करने वाला हूँ इसमें। तो you can see 3.84 before 3.85। So in this problem the situation is reversed and we have this kind of dividation. जो 1 और 2 है इसके बीच में यहाँ पर ये जो Dielectric है वो इस तरीके से है। जो इससे पहले वाले प्रॉब्लम थी उसमें जो Dielectric है वो कुछ इस तरीके से फिल किया हुआ था, तो ये इसमें डिफरेंस है। तो अब इसमें 1 और 2, ये सॉरी सेकंड में जब यहाँ पे Dielectric फिल नहीं किया गया था तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड था वो इलेक्ट्रिक फील्ड जैसे 3.84 में बताया गया था कि electric field before filling the dielectric is E naught, यानी कि जब कोई भी फिलिंग यहाँ पे नहीं की गई है, ये एरिया ए एज्यूम कर लेते हैं, ये डी डिस्टेंस एज्यूम कर लेते हैं, तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो ई नॉट के बराबर है। और दो अलग अलग केसेस के लिए हमें सॉल्व करना होता है, एक बार जब बैटरी रिमेंस कनेक्टेड है और एक बार जब यहाँ पे आइसोलेटेड बना दिया जाता है इसको, चार्ज कंजर्व रह जाता है लेकिन बैटरी हट जाती है। तो पहला केस यहाँ पे ले रहे हैं जब बैटरी रिमेंस कनेक्टेड या पोटेंशियल डिफरेंस रिमेंस कांस्टेंट वाला केस है। तो सपोज हमने इसको यहाँ पर ऐसे कनेक्ट किया हुआ था, तो जो ई नॉट था वो ई नॉट अगर मैं इस बैटरी के टर्म्स में लिखूँ तो E naught is equal to V by D के बराबर हो जाएगा। और जो आपने यहाँ पर ये इसमें Dielectric को इंसर्ट भी करा दिया और उसके बाद में वही बैटरी अभी भी कनेक्टेड है, तो आप देखोगे कि पोटेंशियल डिफरेंस तो वही रह जाता है। पोटेंशियल डिफरेंस इन दोनों प्लेट्स के बीच में वी के बराबर है और यहाँ पर भी जो प्लेट्स का पोर्शन है इन दोनों के बीच में वी के बराबर ही होगा। तो पोटेंशियल डिफरेंस अगर उतना ही है और डिस्टेंस भी उतना ही है तो इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों में इक्वल आएगा। यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर है ई वन और जो इलेक्ट्रिक फील्ड सपोज यहाँ पर ई टू, तो E one is equal to E two रहेगा और वही वी बाई डी रहेगा। और अगर आप इसको ई नॉट के टर्म्स में लिखना चाहते हो तो this is again E naught. लेकिन जहाँ तक डी वन डी टू की बात है तो जो डी वन होगा, D one is equal to epsilon naught K इसके लिए वन हो जाएगा इंटू ई वन, तो आप ई वन की वैल्यू यहाँ पर रख सकते हो ई नॉट। और जहाँ तक डी टू है तो D two is epsilon naught, यहाँ पे Dielectric कांस्टेंट में के इसको अज्यूम करके चलता हूँ, मैं के सिंबल यूज़ कर रहा हूँ। IRODOV में हर जगह पे रिलेटिव परमिटिविटी को एप्सिलॉन सिंबल से रिप्रेजेंट किया गया, लेकिन रिलेटिव परमिटिविटी जनरली हम यहाँ पर उसको एप्सिलॉन आर से रिप्रेजेंट करते हैं या फिर के से रिप्रेजेंट करते हैं Dielectric कांस्टेंट। तो के इंटू ई टू, ई टू भी ई नॉट के बराबर ही, तो epsilon naught K into E naught.
इसके सेकंड पार्ट पे आते हैं जिसमें चार्ज को कांस्टेंट बताया गया। तो suppose initially Q minus Q charges थे, electric field in terms of charges Q divided by A epsilon naught था यहाँ पर। फिर बाद में हाफ हाफ यहाँ पर इस तरीके से फिल कर दिया जाता है और चार्ज अभी भी प्लेट्स पे वही रहता है, लेकिन इसके फिल करने के बाद में चार्जेस एक बार वापस से रिडिस्ट्रीब्यूट होते हैं। और सपोज यहाँ पर जो चार्ज है इनर फेसिंग सरफेसेस पे ही होता है चार्ज हमेशा Q one minus Q one हो जाता है, और सपोज यहाँ पे Q two and minus Q two ये चार्जेस यहाँ पर हो जाते हैं इसमें। इसके बाद में आपको अब इलेक्ट्रिक फील्ड अगर आप देखो यहाँ पे तो इलेक्ट्रिक फील्ड अगेन आपको यहाँ पे दिखाई देगा इसमें कि ये पूरी प्लेट सेम पोटेंशियल पे होगी क्योंकि ये एक मेटलिक प्लेट है, ये पूरी प्लेट सेम पोटेंशियल पे होगी क्योंकि अगेन ये पूरी मेटलिक प्लेट है। तो यहाँ से यहाँ का पोटेंशियल डिफरेंस और यहाँ से यहाँ का पोटेंशियल डिफरेंस इक्वल है और गैप भी वही रहेगा दोनों साइड के लिए, तो वही potential difference divided by D and the same potential difference divide by D. तो इसका मतलब जो इलेक्ट्रिक फील्ड इस रीजन में आएगा वही इलेक्ट्रिक फील्ड इस रीजन में भी आना चाहिए। E one must be equal to E two. जो ही पोटेंशियल डिफरेंस है मैं इससे कंपेयर नहीं कर रहा हूँ उसको, ये वी कुछ अलग था, मैं जस्ट यहाँ पे एक पोटेंशियल डिफरेंस लिख रहा हूँ जो कि दोनों प्लेट्स के बीच में वी के बराबर ही होगा, divide by distance is D. तो ई वन ई टू के जो वैल्यूज़ हैं बराबर आएंगे, लेकिन कितनी कितनी आएंगी वो हमें जस्ट यहाँ पे इसमें देख लेना है। तो उसके लिए मैं ऐसा करता हूँ कि पहले यहाँ पे D Vector का एक बार देख लेता हूँ, D Vector किस तरीके का आ रहा है। तो D Vector के लिए अगेन जैसे 3.84 नंबर क्वेश्चन मैंने इस तरीके का किया हुआ है, एक इस तरह के गॉसियन पिल बॉक्स ले लिया और D Vector सिर्फ फ्री चार्जेस पे डिपेंड करता है और इसमें सिर्फ फ्री चार्जेस यहाँ पे आ रहे हैं। यहाँ तो जब ये मीडियम आएगा तो उसमें बाउंड चार्जेस आएंगे। तो सपोज़ ये डी वन के बराबर है, तो D one suppose small area is equal to S, this is sigma one into S, तो D one is equal to simply sigma one और सिग्मा वन को यहाँ पर आप सिंपली लिख सकते हो क्यू वन डिवाइडेड बाय ये जो चार, ये जो एरिया है वो एरिया हो जाएगा ए बाई टू। तो ये डी वन की वैल्यू यहाँ से आ गई। इसी तरीके से डी टू की वैल्यू आप निकाल सकते हो, D two is equal to sigma two आ जाएगा और सिग्मा टू यहाँ पर हो जाएगा Q two divided by A by two. Electric field निकालना चाहते हैं तो D one is equal to epsilon naught, K तो वन हो जाएगा इसके लिए, इंटू ई वन। तो ई वन आप लिखोगे तो बस एप्सिलॉन नॉट से इसको डिवाइड कर दो, तो two Q one divide by A epsilon naught. इस तरीके से अगर आप ई टू निकालना चाहते हो तो D two is equal to epsilon naught, अब यहाँ पर क्या आ जाएगा के इंटू ई टू, तो E two is equal to two Q two divide by K epsilon naught. और ई वन ई टू बराबर है यहाँ पर, E one is equal to E two, तो अगर आप इन दोनों का बराबर कर दो इसमें तो Q one is equal to Q two by K, या क्यू टू और क्यू वन में यहाँ से रिलेशन आ गया, Q two is equal to K one into K.
और इसका मतलब Q2 और Q1 जो है आपस में वो इस रेशियो में डिवाइड हो गए, K के रेशियो में डिवाइड हो गए, और Q1 प्लस Q2 का समेशन हमेशा Q के बराबर ही रहेगा। तो अब सिंपली आप E1 अगर निकालना चाहो तो E1 यहाँ पर मैं Q1 Q2 की वैल्यूज़ पहले लिख देता हूँ। तो Q1 और Q2 की जो वैल्यूज़ होंगी, तो Q2 जो है वो Q1 का K टाइम्स यहाँ पर आ रहा है, तो one divided by one plus K into Q ये Q1 हो जाएगा और Q2 में K ऊपर आ जाएगा, तो K divide by one plus K into Q। और जस्ट आप E1 E2 में बस वैल्यूज़ E1 E2 दोनों बराबर ही आने तो किसी भी एक में वैल्यूज़ पुट कर लेंगे। E1 is equal to E2, तो मैं E1 में वैल्यू पुट कर लेता हूँ, तो two divide by A epsilon naught, और Q1 के जगह पे आप ये पुट कर लो Q divide by one plus K, और ये जो Q divide by epsilon naught ये फैक्टर है Q divide by epsilon naught, ये इसके बराबर हो जाएगा ई नॉट, तो it is twice E naught divide by one plus K। तो this is the value of electric field in the two regions E one E two. और एक बार ई वन ई टू आ गया तो आपको इलेक्ट्रिक ये पता है कि डी वन डी टू किसके बराबर कैसे आएंगे यहाँ पे, तो डी वन डी टू भी ईजिली आ जाएंगे। D one is equal to simply epsilon naught into E one और डी टू यहाँ पर epsilon naught K into E two, तो ई वन ई टू तो बराबर ही है, एक में बस के का फैक्टर यहाँ पर एक्स्ट्रा आएगा। तो मैं डी वन की वैल्यू यहाँ लिख देता हूँ, D one is equal to epsilon naught, और जो ई वन वगैरह के जो वैल्यूज़ हैं तो twice epsilon naught E naught divide by one plus K. इसी क्वेश्चन को सोचने का एक दूसरा ढंग यहाँ पे ये भी हो सकता था कि इस तरीके का जो सिस्टम होता है इसको हम दो पैरेलल कैपेसिटर्स का कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। तो it is like a combination of two parallel capacitors, और इनके बीच में जो चार्जेस हैं उसको डिवाइड होना है, क्यू चार्ज को इन दोनों में डिवाइड होना है। तो पैरेलल दोनों पे पोटेंशियल डिफरेंस इक्वल है, तो इसका मतलब है कि जो चार्जेस होंगे जैसे Q is equal to C V और वी दोनों के लिए सेम है, तो Q is directly proportional to C। और इसमें और इसमें जो C हम लिखेंगे, इसमें जो C आएगा वो आएगा epsilon naught A by two divide by D, इसमें जो C आएगा वो हो जाएगा एप्सिलॉन नॉट में K आ जाएगा एक्स्ट्रा, तो K epsilon naught A by two divide by D। तो वन रेशो के आ रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे के टाइम्स ज़्यादा चार्ज होगा। तो वैसे यहाँ पर हमको मिला यहाँ पे जो Q2 है, Q2 में के टाइम्स ज़्यादा चार्ज आया है Q1 के कंपैरिजन में, तो आप इससे भी चार्ज को डिवाइड करके फिर वो इलेक्ट्रिक फील्ड वगैरह कैलकुलेट कर सकते थे।